नमस्कार, INBCN NEWS की हिंदी बुलेटिन में मैं क्षितिजा आप सभी का स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। क्या आपने किसी पेड़ से नल की तरह पानी निकलते देखा है? नहीं देखा है तो इस तस्वीर में देखिए। यह तस्वीर है देश के प्रसिद्ध ताड़ोबा अंधारी बाघ परियोजना के कोलसा वन परिक्षेत्र की, जहां काम कर रहे वन कर्मचारियों ने एक पेड़ पर बनी ट्यूमर न्यूमा जगह पर कुल्हाड़ी मारी तो वहां से पानी निकलने लगा, जिसे देखकर वनकर्मी भी अचंभित हो गए। हालांकि कुछ वन कर्मियों ने हाथ धोकर इस पानी को पीने का आनंद भी लिया। यह वीडियो आज वायरल हुआ। यह वीडियो ताड़ोबा में कार्यरत महिला वन रक्षक प्रणाली वंजारी ने बनाया था। पानी निकलने से वह स्वयं आश्चर्यचकित हो गई। उसके बाद एक एक कर वनकर्मियों ने पेड़ से निकलने वाले उस पानी को पिया। यह वीडियो 13 जनवरी 2023 को ताड़ोबा के कोलसा वन परिक्षेत्र के कंपार्टमेंट क्रमांक 306 में लिया गया था।
ताड़ोबा के कोलसा रेंज में पिछले कुछ महीने पहले यहाँ एक घटना हुई है, चमत्कारिक घटना हुई है और वहाँ पे पेड़ से पानी निकल रहा है। तो बहुत सारे लोग ये चमत्कार चमत्कारिक घटनाएं करके मान रहे हैं, मगर ये एक साइंटिफिक इसकी एक ट्रूथ है, ये फैक्ट है कि पेड़ों को बैक्टीरिया से या फिर इंसेक्ट्स के इंसेक्ट के वजह से एक बीमारी होती है और उस बीमारी की वजह से बहुत बार पेड़ों में ट्यूमर्स देखने को मिलता है। तो इसी एक प्रकार का ट्यूमर जिसे कुल्हाड़ी से तोड़ा गया और उसकी वजह से वहाँ से पानी बाहर आने लगा है। तो ये पानी चार पाँच दिन या फिर उससे ज़्यादा समय ये बहते बहते रहने की शक्यता है। तो पेड़ों में एक वाही खुद की जलवाहिनियाँ होती है, यानी ज़मीन से जो पानी पेड़ उठाते हैं तो वो ऊपर के पत्ते तक पहुँच पहुँचाते हैं, या फिर बहुत जगह पर ये जो पानी है वो पानी स्टोर किया जाता है। जनरली धूप काल के महीने में पेड़ों को ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है तो पानी जमा करते हैं। तो उसी दरमियान किसी ने वो ट्यूमर को अगर तोड़ दिया या फिर इंसेक्ट और बैक्टीरिया की वजह से अगर वो पानी वहाँ से निकलने लगा है तो वो पानी बहते रहता है। ये पानी में बैक्टीरिया होती है और, और कुछ प्रकार के केमिकल भी होते हैं जो शायद कभी हमारे प्रकृति को हानिकारक होते हैं। तो इस प्रकार का पानी जो लोग पीते हुए दिख रहे हैं उस प्रकार नहीं पीना चाहिए, ये हानि सेहत के लिए हानिकारक है। और ये कोई चमत्कारिक घटना नहीं है, ये एक एक बीमारी है जो पेड़ों को होती है।
INBCN NEWS के लिए चंद्रपुर से सुनील तायड़े। पारशिवनी तहसील क्षेत्र के निम्बा ग्राम में मातंग समाज की ओर से साहित्य रत्न लोकशाहीर अन्नाभाऊ साठे की जयंती मंगलवार को बड़े ही धूमधाम से मनाई गई। इस अवसर पर निम्बा ग्राम पंचायत सरपंच समाज सेवक डॉक्टर इरफान अहमद, शिक्षक खुशाल कापसे, समाज सेवक दिवाकर भोयर, दवा विक्रेता प्रमोद भड़, शेतकरी मोटर्स के संस्थापक शुभम राउत, बाजार समिति संचालक वैभव खोबरागड़े, न्यूज सचिव धर्मदास धारड़, ग्राम पंचायत महिला उपसरपंच सदस्य साथ ही बड़ी संख्या में नगरवासी मौजूद थे। लोकशाहीर अन्नाभाऊ साठे जयंती पर मान्यवरों द्वारा महापुरुषों की प्रतिमा पर पुष्प अर्पण कर केक काटा गया। सभी मान्यवरों द्वारा महापुरुषों को अभिवादन किया गया। समाज प्रबोधन कर खुशाल कापसे द्वारा अन्नाभाऊ साठे जी की जीवन चरित्र पर प्रकाश डाला गया। लोकशाहीर अन्नाभाऊ साठे ने समाज के लिए किए कार्य से समाज के लोगों को अवगत कराया। लोकशाहीर अन्नाभाऊ साठे द्वारा लिखित नाटक, कादम्बरी, पोवाड़ा, कविता, अन्य साहित्यिक विचार से सभी को अवगत किया गया। साथ ही शिक्षा का महत्व इस मातंग समाज के लिए कितना जरूरी है, इस बारे में खुशहाल कापसे द्वारा संबोधन में कहा गया। तभी इस समाज को आगे बढ़ने के अवसर प्राप्त हो सकते हैं। कामयाबी हासिल करना हो तो शिक्षा जरूरी है, इसीलिए मातंग समाज के बच्चों ने शिक्षा पर ध्यान आकर्षित करना जरूरी है। वहीं समाज के सेवक डॉक्टर इरफान अहमद ने मातंग के साथ सभी समाजों के बच्चों के लिए हर गांव कस्बे में पढ़ने लिखने के लिए पुस्तकालय का निर्माण किया जाना चाहिए, जिससे बच्चों में शिक्षा के प्रति ऋणी निर्माण की जा सके। सही मार्गदर्शन जानकारी गरीब परिवार के बच्चों तक पहुंचानी जानी चाहिए, जिससे आने वाली पीढ़ी शिक्षा के जरिए मनचाहा मुकाम हासिल कर सके और अपने सपने साकार कर सके। इस अवसर पर नगर में मिठाई वितरित की गई। डोरली ग्राम में रहने वाले मातंग समाज की लड़की रिंकू कविता इंगोले ने 10वीं कक्षा में 80% अंक हासिल करने पर उसका इस अवसर पर मान्यवरों द्वारा पुष्पगुच्छ सम्मान चिन्ह साथ ही नगद स्वरूप राशि प्रदान कर सम्मानित किया गया। समाज सेवक दिवाकर भोयर ने इस अवसर पर रिंकू को आर्थिक सहायता की, वही आने वाले दिनों में आगे की शिक्षा के लिए सदैव सहायता करने का आश्वासन दिया। इस अवसर पर मातंग समाज बांधव बड़ी संख्या में उपस्थित थे। राज्य में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के कार्यान्वयन के क्रम में 24 जुलाई से 29 जुलाई 2023 तक विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 सप्ताह का आयोजन किया गया। इसके तहत स्थानीय जेएम पटेल कॉलेज में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 पर राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज nagpur विश्वविद्यालय nagpur के सहयोग से भंडारा और गोंदिया जिले के प्राचार्यों, नोडल अधिकारियों, प्रोफेसरों के लिए एक कार्यशाला का आयोजन किया गया था।
कॉलेज प्राचार्य डॉक्टर विकास ढोमने ने अपने परिचय में कहा कि नई शिक्षा नीति 2020 शिक्षा क्षेत्र में क्रांतिकारी बदलाव होगी और छात्र केंद्रित तनाव मुक्त शिक्षा प्रणाली छात्र विकास के लिए फायदेमंद होगी। मुख्य मार्गदर्शक डॉक्टर श्यामराव कोरेटी, डीन मानविकी संकाय, राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज nagpur विश्वविद्यालय नई शैक्षिक पद्धति एक नई शैक्षिक पद्धति है जो विभिन्न विषयों की दीवारों को हटाकर मानव विकास के लिए काम करती है। इसमें कहा गया कि खुली शिक्षा प्रणाली के अनुसार छात्र अपनी पसंद के विषय चुन सकते हैं। कुलपति डॉक्टर संजय दुधे ने अपने अध्यक्षीय भाषण में संबोधित करते हुए कहा, नई शैक्षणिक प्रणाली मातृभाषा मूल्य आधारित शिक्षा प्रणाली को बढ़ावा देगी और छात्रों के दृष्टिकोण को विकसित करेगी और भारतीय ज्ञान परंपरा की विरासत को आगे बढ़ाएगी। गुणवत्ता आश्वासन कक्ष के समन्वयक डॉक्टर प्रोफेसर भोजराज श्रीरामे ने धन्यवाद ज्ञापन कार्तिक पणीकर ने दिया। कार्यक्रम के सफल आयोजन के लिए doctor Prashant Guimare, doctor Padmavati Rao, doctor Vijaya Kannake, doctor Prashant Walde, doctor Umesh Bansod, doctor Ajay Devkate, doctor Praveen Gosekar, doctor Rumi Bisht, doctor Bhavna Roy, doctor Girdhari Lal Tiwari ने बहुमूल्य सहयोग प्रदान किया। BCN news के लिए भंडारा से सुरेंद्र चिंदालोरी।
महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की ओर से करीब 20 किलोमीटर अंतर्गत पाटन सावंगी केलवद टोल बूथ पर टोल मुक्त करने के लिए मनसे जिला अध्यक्ष जयंत चौहान के नेतृत्व में प्रदर्शन कर मांग की गई। साथ ही महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रतिनिधिमंडल से संबंधित विभाग को एक लिखित निवेदन भी दिया गया है।
इस दौरान जिले के वाविद टोल सह पाटन सावंगी केलवद वाहन चालक मालिकों और स्थानीय नागरिकों की कई शिकायतें सामने आई। इस क्रम में जिले के तीनों toll gate, Patan Sawangi toll gate, Gondkhedi toll gate, Kelwad toll gate पर मनसे स्टाइल में शांतिपूर्ण विरोध प्रदर्शन किया गया। इस मौके पर टोल रोड पर 20 किलोमीटर अंतर्गत आने वाले वाहन धारकों से टोल लेना बंद करो एवं टोल नाके पर महिलाओं के लिए स्तनपान गृह, 24 घंटे मुफ्त एम्बुलेंस सुविधा, दुर्घटना पीड़ितों और यात्रियों को अस्पताल तक मुफ्त सुविधा प्रदान की जानी चाहिए। मनसे जिला अध्यक्ष जयंत चौहान ने सभी सुविधाएं उपलब्ध कराने की मांग की है। लाभार्थी वाहन चालकों से टोल मुक्त और सभी सुविधाएं 15 दिनों के भीतर प्रदान नहीं किए जाने पर महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना की ओर से तीव्र आंदोलन की चेतावनी दी गई है। इस पश्चात जिला संगठक स्वप्निल चौधरी, नरेश भोयर, रिलेश कान्होकर, यशवंत वैष्णव, साहिल ढोकने, साजिद पठान, प्रबुद्ध नावनवरे, विशाल तरपे सहित अन्य मनसे सैनिक बड़ी संख्या में उपस्थित थे। BCN news के लिए खापरखेड़ा से दिलीप गजभिये।
nagpur तहसील कार्यालय में हाल ही में तहसीलदार प्रताप वाघमारे ने पदभार संभाला है। nagpur ग्रामीण के तहसील में आते ही तहसीलदार वाघमारे ने अनोखी पहल की शुरुआत की है। nagpur ग्रामीण तहसील अंतर्गत महसूल सप्ताह चल रहा है। यह सप्ताह 1 अगस्त से 7 अगस्त तक मनाया जा रहा है।
इस उपलक्ष्य में एक हाथ मदद के लिए उपक्रम तहसीलदार वाघमारे द्वारा चलाया जा रहा है, जिसमें nagpur तहसील अंतर्गत विविध गांवों में तहसील की टीम कार्य कर रही है। एक हाथ मदद के लिए इस अनोखे पहल में राशन कार्ड बनाया, या नया कार्ड बनाना, पुराने कार्ड को बनाना, सभी प्रमाण पत्र, निर्वाचन पत्र, संजय गांधी निराधार योजना, आधार कार्ड, आधार कार्ड से जुड़ी हर समस्या का निवारण करना, नागरिकों को योजनाओं की जानकारी देना आदि का समावेश है। वाड़ी से इस पहल की शुरुआत की है। तहसील के अधिकारियों द्वारा अंबेडकर नगर, महात्मा फुले चौक, जेतवन बुद्ध विहार में बुधवार 2 अगस्त को एक हाथ मदद के लिए कार्यक्रम की शुरुआत की। यह कार्यक्रम 2 अगस्त से 4 अगस्त तक रखा जाएगा, ऐसी जानकारी तहसीलदार प्रताप वाघमारे ने दी। यदि इन दिनों लोगों की समस्याओं का निवारण नहीं हुआ तो निरंतर इस पहल को जारी रखने का आश्वासन तहसीलदार प्रताप वाघमारे ने दिया। साथ ही इस कार्यक्रम से जुड़े हर योजना तथा काम निःशुल्क रूप से सेवा भावी होकर काम होगा, ऐसी जानकारी दी है। तहसील कार्यालय तक हर कोई नहीं पहुंच सकता, इसीलिए तहसील कार्यालय आपके द्वारा ऐसी भूमिका तहसीलदार वाघमारे ने इस दौरान व्यक्त की है। 2 अगस्त को दोपहर 12 बजे तहसीलदार प्रताप वाघमारे ने जवाहरलाल नेहरू महाविद्यालय में छात्रों को मार्गदर्शन किया। इस युवा संवाद में काफी छात्र युवाओं ने सहभाग लिया। इस कार्यक्रम में ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़े थे। अपना काम निःशुल्क रूप से कर लेना, ऐसा अनुरोध तहसीलदार प्रताप वाघमारे ने किया है। इस पहल को सफल करने के लिए तहसीलदार प्रताप वाघमारे, नायब तहसीलदार विनोद थोरवे, मंडल अधिकारी सुभाष झाड़े, मंडल अधिकारी असीम खान, तलाठी किशोर शिवरकर, कोतवाल रवि फाले, जवाहरलाल नेहरू प्राध्यापक डॉक्टर सारंग खड़से, पूर्व नगर सेवक आशीष नंदागौले, राजेश जंगले सहित अन्य लोगों ने परिश्रम लिए। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से संवाददाता की रिपोर्ट।
हरियाणा में कावड़ यात्रा पर हमले का आरोप लगाते हुए विश्व हिंदू परिषद एवं बजरंग दल द्वारा देश भर में धरना प्रदर्शन किया गया।
छिंदवाड़ा के फवारा चौक में भी विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल की जिला इकाई के सभी पदाधिकारियों और सदस्यों ने धरना प्रदर्शन किया और इस घटना की कठोर शब्दों में निंदा की। साथ ही हरियाणा की घटना जिम्मेदार लोगों पर कड़ी कार्रवाई की मांग की है।
हरियाणा में जो घटना हुई है, विश्व हिंदू परिषद की कांवड़ यात्रा निकाली गई थी, उसमें जिहादी आतंकवादी द्वारा हमला किया गया, उसमें कुछ कार्यकर्ता भी मारे गए हैं, कुछ पुलिस वाले भी मारे गए हैं। इसको लेकर विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल ने देशव्यापी धरना आंदोलन किया था। ये धरना आंदोलन यहाँ छिंदवाड़ा में भी किया गया है। जिहादी आतंकवादियों के द्वारा ऐसा किया गया था। अभी बीच में एक और घटना हुई थी, बाबा महाकाल की सवारी रोकने की कोशिश की गई थी अधर्मी द्वारा, आतंकवादी द्वारा। तो ऐसी घटना ना हो, इसके लिए यह धरना प्रदर्शन था। आगे ऐसी कोई यदि घटना और जो होती है उसका जवाबदार वो लोग होंगे जिहादी लोग।
छिंदवाड़ा से INBCN NEWS के लिए शेखर राजपूत।
गोंदिया जिले में राष्ट्रवादी कांग्रेस ने मनोहर उर्फ संभाजी भिड़े द्वारा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के बारे में दिए गए अपमानजनक बयान के खिलाफ राष्ट्रवादी कार्यालय के सामने विरोध प्रदर्शन किया और एनसीपी कार्यालय से शरद वल्लभ भाई पटेल चौक तक मार्च करते हुए संभाजी भिड़े के खिलाफ नारेबाजी करते हुए उनकी गिरफ्तारी की मांग की है।
साथ ही मुख्यमंत्री की ओर से कलेक्टर को बयान दिया गया। भिड़े के बयान का विरोध एनसीपी ने किया। विरोध एनसीपी कार्यालय से शरद वल्लभभाई पटेल चौक तक मार्च निकाला गया। झूठी अभिव्यक्ति के मामले में कार्रवाई व गिरफ्तारी की मांग की। मुख्यमंत्री की ओर से कलेक्टर को एक बयान। गोंदिया में जिला राष्ट्रवादी कांग्रेस ने मनोहर उर्फ संभाजी भिड़े द्वारा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के बारे में दिए गए अपमानजनक बयान के खिलाफ राष्ट्रवादी कार्यालय के सामने विरोध प्रदर्शन किया और एनसीपी कार्यालय से शरद वल्लभ भाई पटेल चौक तक मार्च करते हुए संभाजी भिड़े के खिलाफ नारेबाजी करते हुए उनकी गिरफ्तारी की मांग की। साथ ही मुख्यमंत्री की ओर से कलेक्टर को बयान दिया गया। भिड़े ने बडनेरा के कार्यक्रम में महात्मा गांधी और उनके परिवार के बारे में अपमानजनक टिप्पणी की। इसके चलते एनसीपी पार्टी ने राज्य भर में जोरदार आंदोलन शुरू कर दिया है। इसी के चलते आज राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की ओर से एनसीपी के कार्यालय के सामने राजेंद्र जैन और भिड़े के साथ कई कार्यकर्ताओं ने विरोध मार्च निकाला। वल्लभ भाई पटेल चौक तक मार्च किया और मनोहर उर्फ संभाजी भिड़े के खिलाफ कार्रवाई की। पूर्व विधायक राजेंद्र जैन ने शरद वल्लभ भाई पटेल की छवि का मजाक उड़ाया था और उन्हें गिरफ्तार किया था। इस बार मांग की गई है कि ऐसा किया जाना चाहिए। राजेंद्र जैन पूर्व विधायक राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी भिड़े ने बडनेरा के कार्यक्रम में महात्मा गांधी और उनके परिवार के बारे में अपमानजनक टिप्पणी की। इसके चलते एनसीपी पार्टी ने राज्य भर में जोरदार आंदोलन शुरू कर दिया। इसी के चलते आज राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की ओर से एनसीपी के कार्यालय के सामने राजेंद्र जैन और भिड़े के साथ कई कार्यकर्ताओं ने विरोध मार्च निकाला और वल्लभ भाई चौक तक मार्च किया और मनोहर और संभाजी भिड़े के खिलाफ कार्रवाई की। पूर्व विधायक राजेंद्र जैन ने शरद वल्लभ भाई पटेल की छवि का मजाक उड़ाया था और उन्हें गिरफ्तार किया था। इस बार मांग की गई कि ऐसा किया जाना चाहिए। बाइट राजेंद्र जैन, पूर्व विधायक, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी।
हे जे सर्वांना माहीत आहे की ज्या पद्धतीने आपले देशाचे थोर पुरुष महापुरुषबद्दल भिडेजींनी जे वक्तव्य दिलेले आहे, ज्या पद्धतीनं ते प्रत्येक दिवशी महापुरुष जे थोर पुरुष आणि ज्यांच्या पूर्ण देशात सन्मान आहे त्यांच्याबद्दल जे बोलत आहे त्यांचा आम्ही निषेध करतो. आणि ज्या पद्धतीनं हे आमची संस्कृती नाही पण ज्या पद्धतीने ते बोलले त्याच्या विरोधात संपूर्ण राज्यात राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टीने निषेध केलेला आहे. आणि आमची एकच मागणी आहे, अशा परिस्थितीमध्ये लवकरात लवकर त्यांची गिरफ्तारी झाली पाहिजे. आणि ज्या पद्धतीने जे बोलले तो नियमाप्रमाणे कानूनप्रमाणे जे कारवाई कानूनमध्ये आहे त्या पद्धतीची कारवाई लवकरात लवकर झाली पाहिजे की असे महापुरुषाचे बद्दल काही असे अपमानास्पद शब्द जे वापरले त्यांनी, ज्या पद्धतीने ते बोलले, हे राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी तर आहेच, पण सामान्य नागरिक पण बर्दाश्त करणार नाही. हे आमच्या देशाची, आमच्या राज्याची संस्कृती आहे आणि आम्ही सर्व थोर पुरुषांना, महान पुरुषांना आज सरदार वल्लभभाई पटेल यांच्या या पुतळ्याच्या समोर आम्ही सर्व राष्ट्रवादी काँग्रेसचे लोक इथून आम्ही कलेक्टर ऑफिसला जाऊन हे निवेदन देणार आहे माननीय मुख्यमंत्रीच्या नावांना. आणि अशा पद्धतीच्या जे- हे जे कृत्य झालेलं आहे यांच्या पूर्णपणे आम्ही निषेध करतो आणि त्यांची गिरफ्तारीची मागणी करतो.
BCN news के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर।
आज के बुलेटिन में वक्त चला यही रुकने का। ताज़ा खबरों से रूबरू होने के लिए आप देखते रहिए BCN news. नमस्कार।